Hello everyone, lovely love vlog में आपका स्वागत है। आज मैं ऐसे बैठी हुई थी तो मैंने सोचा आपके साथ एक रेसिपी शेयर करती हूँ कि मैं अपने घर में मटर पनीर की सब्ज़ी कैसे बनाती हूँ। सबका अपना अपना स्टाइल होता है तो मैंने सोचा आप सभी के साथ मैं अपना स्टाइल शेयर करूँ कि मैं कैसे बनाती हूँ मटर पनीर की सब्ज़ी। आइए मैं आपको बताती हूँ।
कढ़ाई में तेल डाल के पनीर डाल दिया है। देखिए पनीर फ्राई हो गया अपना। इसको मैं निकाल लूँगी प्लेट में। निकालने के बाद मटर को भी थोड़ा फ्राई कर लूँगी उसी ऑयल में। जो ऑयल बचा था हमारा, उसमें मटर को फ्राई कर लूँगी अच्छे से। फिर इसको भी मैं फ्राई करके निकाल लूँगी। निकाल के मैं इसको साइड में रख लूँगी। अब ये पेस्ट बनाना है हमें मटर पनीर की ग्रेवी के लिए, जिसमें हमने onion, ginger, garlic, green chilli, tomato, कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं। इन सबको हम ऑयल में अच्छे से फ्राई करेंगे पहले। फ्राई करने के बाद देखिए मैंने इसमें ऑनियन डाल दिया। अब इसमें मैं गार्लिक, जिंजर डाल दूँगी। साथ में ही फ्राई हो जाएगा, उसके साथ में ही टमेटो टमेटो भी डाल दूँगी मैं थोड़ी देर से। और कुछ ड्राई फ्रूट्स हमारे वो भी डाल दूँगी कि सब एक साथ फ्राई हो जाएँगे। और ये जब अच्छे से फ्राई हो जाएँगे तो फिर इन सब का मैं पेस्ट बनाऊँगी। देख सकते हैं फ्राई हो चुका है हमारा। अब हम इसको थोड़ा ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद अब हम चलते हैं इसको पेस्ट बनाने के। पेस्ट बना लेते हैं हम इसका। जार में मैंने रख लिया है चीज़ों को। अब इसका पेस्ट बना लिया है मैंने। अब हम चलते हैं मटर पनीर की ग्रेवी तैयार करने के लिए। ये मैंने ऑयल डाल दिया है। ऑयल में कुछ ये तेज़पत्ता, कुछ जीरा डाल के इनको थोड़ा गर्म कर लिया। फिर इसी में धीमी आंच में हल्दी और लाल मिर्ची का पाउडर डालना है। ये पहले डालने से क्या होता है कि जो अपना ग्रेवी का कलर होता है ना, वो अच्छा आता है। पहले हम डालते हैं, लेकिन बस ये चीज़ का ध्यान रखना पड़ता है। ये हमने मसाला भी डाल दिया। देखिए अब हम इनको अच्छे से मिला लेंगे। अच्छे से मिल गया हमारा मसाला। हम इसको अच्छे से फ्राई करेंगे। देखिए अच्छे से फ्राई हो रहा है। वैसे ज़्यादा फ्राई नहीं करना क्योंकि ऑलरेडी फ्राई था हमारा, तो प्याज वगैरह ये सब। अब ये फ्राई हो चुका है अच्छे से, ऑयल दिख रहा है साइड साइड से, किनारों से। अब इसमें इसमें थोड़ा सा धनिया पत, धनिया पाउडर सॉरी और जीरा जीरा पाउडर और काली मिर्च का पाउडर ऐड कर देंगे हम कि थोड़ा सा इसी के साथ वो मसाला भी फ्राई हो जाएगा। अब इनको मिल, देखिए हमारा मसाला अच्छे से फ्राई हो गया है। अब हम इसमें मटर ऐड करने वाले हैं। मटर ऐड कर दिया हमने इसमें। थोड़ा सा मटर के साथ हम मसाले को फ्राई कर लेंगे। मटर फ्राई करने के बाद अब हम इसमें <clears throat> देखिए ऑयल आने लगा। मटर मतलब हमारा मसाला और भी अच्छे से अब फ्राई हो चुका है। अब इसमें थोड़ा पानी ऐड करेंगे हम। आप अपने हिसाब से डालिएगा जितनी आपको ग्रेवी लेनी है। नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार।
अब हम, हमारा ये बॉईल आ गया है ग्रेवी में, अब हम इसमें पनीर के पीसेस डाल देंगे, जो पनीर हमने तल के रखे थे अलग, ये पीसेस डाल देंगे हम पनीर के। उसके बाद हम इसको बॉईल होने तक रखेंगे। ग्रेवी मतलब आपको अपने अपने हिसाब से रखनी कि आपको कितनी थिकनेस रखनी है अपनी ग्रेवी की। ड्राई रखनी है या फिर थोड़ी ग्रेवी रखनी है। तो मैं तो पूरा ड्राई नहीं रखूँगी, थोड़ी ग्रेवी रखूँगी। धनिया पत्ता ऐड कर देंगे इसमें हम। मैंने कट करके रखा था धो के। अब हम थोड़ा इसको पाँच मिनट पका लेते हैं। देखिए अब हमारा पनीर बन के रेडी हो चुका है, मटर पनीर। मैं आपको दिखाती हूँ कैसा लग रहा है। देखिए, आई होप आपको अच्छा लग रहा होगा। बहुत ही अच्छा बना था। देखिए अब ना मैं इसको आपको सर्व करके दिखाऊँगी। ये देखिए मैंने ग्रेवी इतनी रखी है, ज़्यादा पतली नहीं रखी है, थोड़ी गाढ़ी अच्छी लगती है ग्रेवी। अब देखिए मैं आपको सर्व करती हूँ, सर्व करके दिखाती हूँ। ये हमारा मटर पनीर रेडी हो चुका है। इसको आप रोटी पराठे किसी के साथ भी खा सकते हैं। रेडी हो चुका है मटर पनीर। आई होप आपको मेरी, मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। ये मेरी, मतलब ये मेरा स्टाइल है, मैं मटर पनीर घर में ऐसा बनाती हूँ। आप लोग कैसा बनाते हैं ज़रूर बताइएगा। और मेरे चैनल पे जो भी लोग अभी नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। थैंक यू आपने वॉचिंग माय वीडियो.